फ्रेंड्स, सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी है तो इससे बचने के लिए हमें कुछ चीज़ों की तैयारी पहले से करनी होती है, जिससे कि हमें कमर दर्द, सर्दी, खांसी, इन सब चीज़ों की परेशानी ना हो। तो इसके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है masala gud. ऐसे तो गुड़ हर किसी को खाना चाहिए, खाना खाने के बाद इससे एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। जो masala gud है, इसमें हम बहुत सारी चीज़ें मिक्स करके बनाएँगे, जो सारे हर्ब्स हैं। तो ये सर्दी के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन होता है, बड़ों के लिए भी, बच्चों के लिए भी। आप इसे सोते टाइम दूध के साथ खा सकते हैं थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं खाया जाता है, इसकी तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होता है। बड़े थोड़ा सा ज़्यादा भी खा सकते हैं, पर बच्चों को कम क्वांटिटी में देनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी रेसिपी। यहाँ पे मैंने एक किलो गुड़ ले लिया है। गुड़ अपनी सुविधा से कोई सा भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें गुड़ को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। आप अपनी सुविधा से इस टाइप से पिलर से ऐसे छील सकते हैं गुड़ को, या चाकू से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर सकते हैं, जैसे आपकी सुविधा हो। मैं इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर रही हूँ चाकू से। मैं गुड़ को चाकू से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर रही हूँ। जब तक मैं गुड़ के टुकड़े कर रही हूँ, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर लेते हैं। चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली नई-नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। वीडियो को हमेशा पूरा देखा करें। इस तरीके से masala gud बना के आप पूरी सर्दी खा सकते हैं। एक बार बना के एयर टाइट डब्बे में बंद करके रख दीजिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। बार-बार बनाने की ज़रूरत नहीं होगी आपको। सारे गुड़ को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अभी इसे एक साइड में रख लेंगे। यहाँ पे मैंने एक सूखा नारियल ले लिया है, गोला भी इसको सब कहते हैं। ये वज़न में 140 ग्राम है। इसको हमें कट करना है। बिल्कुल आराम से कट कीजिएगा, क्योंकि गोला सूखा होता है, ऑयली होता है, तो चाकू स्लिप भी कर सकता है। अब इसको पतले पतले स्लाइस में कट कर लेंगे। सर्दी के मौसम में आप कुछ बनाएं ना बनाएं, पर masala gud ज़रूर बनाएं। ये बहुत फ़ायदेमंद होता है हर तरीके से। मैं यहाँ पे एक किलो गुड़ की masala gud बना रही हूँ। आप अपनी सुविधा के अनुसार क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सारे नारियल को मैंने पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिए हैं, एक साइड में रख लेंगे। गैस ऑन करेंगे, एक पैन रखेंगे, पैन को अच्छे से गर्म होने देंगे। पैन गर्म हो चुका है, मैंने यहाँ पे 200 ग्राम मूंगफली ले लिया है, ऐड कर लेंगे। मूंगफली को हमें बिल्कुल अच्छे से भूनना है, बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहना चाहिए।
मूंगफली हमारी अच्छे से भून चुकी है, आप देख पा रहे होंगे सारी मूंगफली चटकने लग गई है और कुछ मूंगफली के छिलके अपने आप ही उतर चुके हैं। आप इस तरीके से मूंगफली को चेक कर सकते हैं। छिलका आसानी से निकल रहा है तो मूंगफली हमारी अच्छे से भून चुकी है। मूंगफली को एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। फिर से मैंने पैन ले लिया है। ये जो हमने गोला को कट किया है ना, इसे भी ऐड करके ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जो ज़्यादा बड़े टुकड़े हैं उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे ताकि भूनने में आसानी होगी। आप चाहो तो अपनी सुविधा के अनुसार गोले को ग्रेट भी कर सकते हैं, पर ये तरीका जो है ना बहुत ही आसान होता है ग्रेट करने से ज़्यादा। हमारा ड्राई कोकोनट भी अच्छे से भून चुका है तो एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। फिर से पैन रख लिया है। यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल और एक छोटा चम्मच सौंफ ले लिया है। ऐड कर लेंगे पैन में। इसे भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे। masala gud में सफ़ेद तिल और सौंफ ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। दोनों के बेनिफिट्स भी बहुत ज़्यादा है। इनमें मिनरल्स, आयरन, विटामिन सारे चीज़ मिल जाते हैं। सौंफ से हमारा डाइजेशन बहुत अच्छा रहता है और इसमें काफ़ी मात्रा में आयरन, विटामिन्स, मिनरल करीब करीब हर चीज़ पाए जाते हैं। तिल तो वैसे भी गर्म होता है तो सर्दी में खाने चाहिए। सौंफ हमारे डाइजेशन को काफ़ी अच्छा रहता है और तिल में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। ये अच्छे से भून चुका है तो गैस को ऑफ करके एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके रख लेंगे। यहाँ पे भुनी हुई मूंगफली ले ली है मैंने। थोड़ा सा ठंडा हो चुका है तो इस तरीके से हाथ से रब करते हुए छिलका हटा लेंगे जितना हो पाएगा। या आप इसे बिना छिलका हटाए भी ऐड कर सकते हैं, पर यह कच्चा नहीं होना चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। सारे मूंगफली को रब करके मैंने जितना हो पाया छिलका हटा लिया। अब इससे छिलका हम अलग कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक साफ और सूखा मिक्सी जार ले लिया है। भुनी हुई मूंगफली ऐड कर लेंगे और दरदरा पीस लेंगे इसे। बिल्कुल पाउडर नहीं करना है हमें। दिखाती हूँ मैं आपको हमारी मूंगफली कैसी पीसी है। आपको दाने भी दिख रहे हैं। इसी टाइप से पीसना है। जब masala gud में मूंगफली के दाने दांतों के नीचे आते हैं ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। फिर से मैंने मिक्सी जार ले लिया है। भुना हुआ नारियल रख लेंगे इसमें और इसको भी बारीक पीस लेंगे। नारियल को भी मैंने अच्छे से पीस लिया है। इस तरीके से आप भून के पीसोगे ना तो बहुत ही आसानी से पिस जाता है। गैस ऑन करेंगे, पैन रखेंगे, पैन को गर्म होने देंगे। पैन गर्म हो चुका है तो एक बड़ा चम्मच देसी घी ऐड कर लेंगे। ध्यान रखिएगा इसमें ऑयल ऐड नहीं करना है और घी की क्वांटिटी अपने पसंद के अनुसार दो से तीन चम्मच भी रख सकते हैं।
घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। घी अच्छे से गर्म हो चुका है तो गैस का फ्लेम मीडियम से भी थोड़ा सा कम पे रखेंगे। बारीक कट किया हुआ गुड़ ऐड कर लेंगे इसमें। गुड़ को अच्छे से उलट पलट करते हुए बिल्कुल अच्छे से मेल्ट करना है, इसलिए मैंने इसको बारीक बारीक कट किया था ताकि ये बिल्कुल आसानी से मेल्ट हो पाए। ये बहुत ही झटपट से बन जाता है, बहुत ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं है इसको बनाने में। गुड़ को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसको अच्छे से मेल्ट कर लेना है। ज़्यादा पका देंगे तो masala gud बिल्कुल कड़क बन जाएगा। यहाँ पे मैं दूसरा स्पैचुला ले रही हूँ, ये बार बार निकल जा रहा है, तो यहाँ पे मैंने दूसरा स्पैचुला ले लिया है, इससे मैं अच्छे से चला पा रही हूँ गुड़ को। जो भी गुड़ में गुठलियाँ दिख रही है ना, उसको ऐसे प्रेस कर कर के तोड़ते रहेंगे ताकि अच्छे से घुल जाएगा ये फटाफट से। गुड़ अच्छे से घुल चुका है, आप देख पा रहे होंगे। गैस को ऑफ कर लेंगे और थोड़ी बहुत जो गुठलियाँ रह गई है ना, वो अपने आप ही मेल्ट हो जाएगा, क्योंकि पैन भी गर्म है, गुड़ भी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो अपने आप ही अच्छे से ये घुल जाएगा। ऐसे गुड़ की सारी गुठलियाँ टूट चुकी है, तो अब इसमें हम बाकी की चीज़ें ऐड कर लेंगे। पिसी हुई मूंगफली, पिसा हुआ गोला, हाफ टी स्पून दरदरा कूटा हुआ काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए, टू पिंच जायफल ले लिया है जिसे नटमेग भी बोला जाता है, हाफ टी स्पून सौंठ पाउडर, अदरक को सुखा के जो पाउडर तैयार किया जाता है ना, उसे ही सौंठ पाउडर बोलते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रखिएगा गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। भुना हुआ तिल और सौंफ भी ऐड कर लेंगे। फिर से सारी चीज़ों को उलट पलट करके अच्छे से मिक्स करेंगे। पैन को उतार के अब नीचे रख लेते हैं। उलट पलट करते हुए थोड़ा सा ठंडा भी होने देंगे इसे और मिक्स भी करेंगे। आप देख पा रहे होंगे masala gud का मिश्रण अब स्पैचुला पे भी नहीं चिपक रहा है, बिल्कुल गाढ़ा होने लग गया है। तब इसको हम सेट करने के लिए किसी थाली, परात, जो भी आपको सुविधा हो उसमें रख सकते हैं। आप चाहो तो इससे लड्डू भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक बड़ी सी थाली ले ली है, इसके अंदर थोड़ा सा चिकनाई लगा लेंगे। masala gud का मिश्रण रखेंगे इसमें। स्पैचुला से ऐसे चारों तरफ फैला देंगे। स्पैचुला से ऐसे प्रेस करते हुए चारों तरफ इक्वल कर लेंगे masala gud के मिश्रण को। आपको masala gud का पीस कट पतला, अरे कट पट, masala gud के पीसेस आपको पतले पतले कट करने हो तो आप दो थाली में रखिएगा मिश्रण को, मैंने एक में ही रख लिया है। इसके ऊपर से थोड़ा सा घी रख लेंगे और स्पैचुला से चारों तरफ फैला देंगे। इससे masala gud में नमी भी बनी रहेगी और अच्छी से शाइन भी आ जाएगी ऊपर से।
अब अच्छे से चिकना कर लेंगे स्पैचुला से। आप चाहो तो इसके ऊपर से कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो, मैं यहाँ पे कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ। अब इसे एक से डेढ़ मिनट ठंडा होने देंगे। थोड़ा सा ये ठंडा हो चुका है तो इसी टाइम पे हम कट लगा लेंगे। बाद में थोड़ी सी परेशानी हो सकती है कट करने में। ऐसे तो ये बहुत ही सॉफ्ट बनने वाला है, बिल्कुल मावे की बर्फ़ी की तरह। पीसेज आप इसके छोटे-छोटे ही कट करना, क्योंकि masala gud जो है ना बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो बहुत ज़्यादा नहीं खाया जा सकता है एक दिन में। एक दिन में एक पीस बहुत है, इसलिए मैं इसके छोटे-छोटे पीसेज ही कट कर रही हूँ। कट का निशान लगा लिया है मैंने। अब डेढ़ से दो घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे इसको। masala gud हमारा अच्छे से सेट हो चुका है, तो जहाँ जहाँ हमने निशान लगाया कट का, फिर से अच्छे से गहरा सा निशान लगा लेंगे इस पर। मैंने इसके ऊपर से घी लगा दिया था, तो आप देख पा रहे होंगे अच्छी सी चमक आ चुकी है masala gud के पीसेस पे। निकाल के देख लेते हैं एक पीस। साइड से मैंने एक पीस निकाल के देखा था पहले भी, बहुत ही आसानी से निकल जाता है, कोई परेशानी नहीं होती है। ऐसे एक एक करके सारे पीस निकाल लेंगे। सारे masala gud के पीसेस मैंने निकाल लिए हैं। जब आपको स्टोर करना हो ना तो टुकड़ों को छोटे-छोटे कट करके रखें, क्योंकि इसकी तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है तो बहुत ज़्यादा नहीं खाया जाता है। ये छोटा सा पीस खा सकते हैं, एक दिन में एक गिलास दूध के साथ खाएं तो ज़्यादा फ़ायदा होगा इसका। एक पीस मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, इसका टेक्सचर बहुत ही सॉफ्ट बना है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला, लग रही नहीं है बिल्कुल बर्फ़ी की तरह। तो आप भी फटाफट से सर्दी की तैयारी कर लीजिए और इस तरीके से बहुत सारा masala gud बना के स्टोर कर लीजिए। और आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।